फोर्स बेसिकली कितने टाइप के हैं तो उसको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। तो force are basically divided into two categories, से बैलेंस्ड एंड Unbalanced Forces. तो बैलेंस्ड फोर्स नाम से आपको समझ में आ रहा है, बैलेंस मतलब ऐसे फोर्स जो कि बैलेंस बना के रखते हैं। कैसा होगा बैलेंस्ड फोर्सेस, किस तरह के होंगे? तो if the resultant, if the resultant of all the forces acting on a body is zero such that the body continues to be in its state of rest or of uniform motion in a straight line, then the forces are called balanced forces. तो फोर्सेस को हम बैलेंस का बोलेंगे, यानी कि जितने भी आप उसमें फोर्स लगा रहे हो वो सभी के सभी फोर्सेस का जो नेट रिजल्ट है वो कैसा आ रहा है, जीरो आ रहा है। जैसे देखिए ये टग ऑफ वॉर खेल रहे हैं बच्चे, अब इसमें यहां जितना फोर्स लग रहा है, the force applied by all the three kids is same by the force applied by these three kids on the other side. तो ये जो तीन बच्चे मिलके जो फोर्स लगा रहे हैं वही तीन बच्चे इधर लगा रहे हैं मिलके फोर्स। तो इससे होगा क्या कि इधर जितना फोर्स लगा उतना ही फोर्स इस डायरेक्शन में लगा, ठीक है ना, उतना ही फोर्स लग गया। तो ये जो नोट है ये अपनी पोजीशन से हिलेगी क्या? नहीं, ये वहीं की वहीं रहेगी। तो इसका मतलब नेट रिजल्ट क्या हुआ भाई, फोर्स तो लगा लेकिन नेट रिजल्ट क्या रहा इस फोर्स का, जीरो, ठीक है ना। तो इस तरह के फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, बैलेंस्ड फोर्सेस बोलते हैं, ठीक है ना, कि ऐसे फोर्सेस जिससे नेट रिजल्ट जो है वो जीरो रहेगा। अब देखिए यहाँ पे जो रोप है, ये, ये जो रस्सी है, इसकी पोजीशन क्या है, स्टेशनरी है, ये तो रुकी हुई है, ये ना तो इधर जा रही है ना ये रस्सी उधर जा रही है, जबकि फोर्स लग रहा है दोनों साइड, लेकिन ये जो नोट है इसकी, ये ना तो इधर जा रही है ना इधर जा रही है। इसका मतलब ये नोट किस पे है, रेस्ट पे है, ठीक है ना। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं ना कि जितने भी फोर्सेस इसके ऊपर लग रहे हैं वो फोर्सेस का रिजल्ट क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो जब जितने भी फोर्सेस हैं उनका रिजल्ट जब जीरो आता है तो ऐसे फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, बैलेंस्ड फोर्सेस। तो बैलेंस्ड फोर्सेस जो होते हैं they are always equal and opposite forces, ठीक है ना। कैसे होंगे ये, इक्वल होंगे और अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, ठीक है ना। तो ये अपोजिट डायरेक्शन में है और दोनों के दोनों क्या है, इक्वल हैं। They do not cause any change in motion, तो वो मोशन के अंदर कोई भी जो है चेंज नहीं लेके आते। For example tug of war. However can change the shape and size of the body, लेकिन जो बैलेंस्ड फोर्सेस है वो किसी भी ऑब्जेक्ट की शेप और साइज ये बदल सकता है। कैसे बदलेगा, जैसे देखिए इस एग्जांपल में, ठीक है ना।
यहाँ पे अगर मैं दोनों तरफ अपोजिट फोर्स लगा रहा हूँ इस स्प्रिंग के ऊपर, तो इस स्प्रिंग की लेंथ क्या होगी, बढ़ गई, तो यहाँ साइज मैंने बढ़ा दी। यहाँ पे देखिए दोनों तरफ से मैं इक्वल फोर्स लगा रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि यही तो था ना इसमें कि इक्वल और अपोजिट फोर्स होते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी इक्वल और अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा हूँ, ये इसकी डायरेक्शन ईस्टवर्ड है और इसकी डायरेक्शन क्या है, वेस्टवर्ड है, तो अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन और इक्वल अमाउंट में लग रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस बैलून के साथ इसकी शेप जो है चेंज हो रही है। तो ये जो है बैलेंस्ड फोर्सेज, ये किसी भी ऑब्जेक्ट की शेप और साइज को बदल सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन ये हमेशा कैसे होते हैं, इक्वल और अपोजिट होते हैं। तो ये तो हो गए बैलेंस्ड फोर्सेज। इसी तरीके से हमारे सामने आता है Unbalanced Forces. तो Unbalanced Forces जस्ट उसका उलट उलट हो जाएगा। कैसे? If the resultant of all the forces acting on a body is not zero, तो यहाँ पे जो रिजल्टेंट फोर्स होगा वो किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर नहीं होगा, मतलब कुछ नॉन जीरो फोर्स होगा जो रिजल्टेंट फोर्स होगा। रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है, रिजल्टेंट मतलब होता है परिणाम, उसका जो एंड रिजल्ट है। जैसे मान लीजिए दस बच्चे मिलकर किसी एक ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगा रहे हैं और सब एक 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 न्यूटन का लगा रहे हैं, तो टोटल कितना फोर्स लग गया, टेन न्यूटन फोर्स लग गया, तो वो क्या है, रिजल्टेंट फोर्स है। तो नेट रिजल्टेंट फोर्स जो है यहाँ पे वो जीरो के बराबर नहीं होता, ठीक है ना, अनबैलेंस्ड के अंदर। Such that state of body changes then the forces are called unbalanced forces. तो यहाँ पे जो है फोर्स कैसे होंगे आपके, they are unequal forces, forces जो होंगे वो अनइक्वल होंगे। They can be in same और अपोजिट डायरेक्शन, और इस तरह के फोर्सेस जो हैं वो सेम डायरेक्शन में भी हो सकते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में भी हो सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन उसका जो रिजल्ट होगा वो जीरो के बराबर नहीं होगा, मतलब यहाँ पे कहीं ना कहीं मोशन आ जाएगी ऑब्जेक्ट के अंदर। Causes a change in motion, ठीक है, तो मोशन के अंदर क्या करेगा, ये बदलाव लेके आ जाएगा। क्लियर है। For example, when two forces of unequal magnitudes act in opposite directions on an object simultaneously, then the object moves in the direction of force with larger magnitude forces. अब देखिए ये एग्जांपल देखिए आप, अब ये भी टग ऑफ वॉर है, लेकिन यहाँ पे फोर्स ज्यादा किस तरफ लग रहा है, अब इधर देखिए चार बंदे हैं और इधर कितने, तीन बंदे हैं, तो ज्यादा फोर्स किस तरफ लग रहा है, तो मैक्सिमम। अब देखिए फोर्स की डायरेक्शन तो अपोजिट है, ये इधर फोर्स लगा रहे हैं और ये जो है इधर फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है ना, फोर्स की डायरेक्शन तो अलग अलग है, अपोजिट है, लेकिन सबसे ज्यादा फोर्स कौन से लगा रहे हैं, ये लगा रहे हैं, तो ऑब्जेक्ट किस तरफ मूव करेगा, इस तरफ मूव करेगा, ठीक है ना। तो ये हमारा हो गया रिजल्टेंट, क्लियर है। तो then the object moves in the direction of force with larger magnitude force, तो जिस तरफ फोर्सेस ज्यादा होगा हमारा ऑब्जेक्ट जो है उस तरफ मूव कर जाएगा, तो ये नोट जो है ये, ये उस तरफ मूव कर जाएगी जिस तरफ हमारा फोर्स ज्यादा होगा। क्लियर है। तो ये तो हो गए Unbalanced Forces. तो Unbalanced Forces के अंदर हमेशा मोशन क्रिएट होती है।